नमस्ते, मेरा नाम आशीष दीक्षित है और आप इस वक्त India News का डिजिटल प्लेटफॉर्म देख रहे हैं। सीमा हैदर से जुड़ी बड़ी खबर है। सीमा हैदर पर एक फिल्म बन रही थी कराची टू नोएडा, उसका टाइटल जो है वो रिजेक्ट कर दिया गया है। आईएमपीपीए जो Indian motion pictures producers association जिसका नाम है, उसने सीमा हैदर पर फिल्म बना रहे अमित जानी के इस टाइटल को रिजेक्ट कर दिया है। उनका कहना है कि ये फिल्म का जो टाइटल है ठीक नहीं है, कंट्रोवर्शियल है, इसलिए इस टाइटल को हम रिजेक्ट कर रहे हैं। अमित जानी इससे बेहद भड़के हुए हैं। अमित जानी का कहना है कि मैं भी इसका सदस्य हूं, 17 अगस्त को मैंने ऑनलाइन एप्लीकेशन दी थी और पैसे भी जमा कराए थे, फीस भी दी थी और कहा था जल्द से जल्द टाइटल मेरा रजिस्टर्ड हो जाए ताकि जो बम्बई की जो मुंबई की जो लॉबी है इस पर आ, कहीं इस पर टाइटल सेलेक्ट कर ले और उस पर फिल्म, इसलिए उन्होंने ऑनलाइन एप्लीकेशन दी, फीस दी, उन्होंने वेट किया कि मेरा ये टाइटल सेलेक्ट हो जाएगा और मुझे परमिशन बनाने की फिल्म, इस टाइटल से फिल्म बनाने की परमिशन मिल जाएगी। लेकिन 24 अगस्त तक वो इंतजार करते रहे, उनका टाइटल रिजेक्ट कर दिया गया है। अब अमित जानी का कहना है कि जब China Chandni Chowk to China film बन सकती है तो कराची टू नोएडा फिल्म के टाइटल में क्या प्रॉब्लम है। उनका आरोप है कि ये जो टाइटल रिजेक्ट किया गया है ये एमएनएस यानी राज ठाकरे की जो पार्टी है उसके दबाव में किया गया है। उसका दबाव ये था कि अगर ये टाइटल दिया गया तो जो आ, जो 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 फिल्म कंबाइंड का जो ऑफिस है मुंबई में उसमें तोड़फोड़ की जाएगी, हंगामा किया जाएगा, मारकूट की जाएगी। लिहाजा जो उसके सचिव हैं उनको उन्होंने दबाव में आकर के आ, उनसे कहा कि आप मुंबई मत आइए, यहाँ हंगामा हो जाएगा भाई साहब, हम आपका टाइटल लटकाते रहे, टालते रहे अमित जानी को। और उसके बाद आखिर में उनको मेल किया गया है, मेल करके कहा गया है कि हम ये टाइटल, एक उनकी पिक्चर जो कन्हैया लाल वाली बना रहे थे उसका टाइटल मॉब लिंचिंग एक टाइटल से उन्होंने एक और टाइटल रिजेक्ट मतलब सेलेक्ट किया था, एक कराची टू नोएडा ये लव स्टोरी जो सचिन और सीमा से जुड़ी हुई थी, वो दोनों टाइटल मेल करके रिजेक्ट कर दिए गए। अमित जानी इसको लेकर बेहद भड़के हुए हैं। इस मामले में सीमा हैदर भी आ, कई बार कह चुकी हैं कि मेरे से पूछे बगैर मेरी जिंदगी पर अमित जानी ऐसे कैसे फिल्म बना सकते हैं। एपी सिंह भी इस बात को लेकर नाराज थे कि भाई जिस पर आप फिल्म बना रहे हैं उससे एक बार इजाजत तो ले लीजिए। हालांकि उनका कहना था कि ये बायोपिक नहीं है, इजाजत की कोई जरूरत नहीं है, ये पब्लिक डोमेन में स्टोरी है, मैं उस पर फिल्म बना रहा हूं। अब जब उनकी फिल्म का टाइटल रिजेक्ट हो गया है तब अब अमित जानी आरोप लगा रहे हैं मुंबई लॉबी पर। उनका कहना है कि योगी जी, मुख्यमंत्री जो यूपी के हैं, योगी जो नोएडा में फिल्म सिटी बना रहे हैं, जब वो बन जाएगी तब मैं ये फिल्म बनाऊंगा, मतलब ये टाइटल रिजेक्ट करूंगा, फिल्म तो बना रहे हैं, ये टाइटल मैं, तब मैं इस टाइटल से फिल्म बनाऊंगी। जिससे क्या होगा कि जब नोएडा में फिल्म सिटी बन जाएगी तो जो मुंबई लॉबी इस तरीके से अपना ए, ए, अपनी चला रही है वो कहीं ना कहीं खत्म हो जाएगी। आपका इस वीडियो पे क्या कहना है? क्या जो टाइटल रिजेक्ट हुआ है वो ठीक हुआ है? क्या अमित जानी जो सीमा पर फिल्म बना रहे हैं, क्या वो क्या वो उनकी मर्जी के बगैर बना रहे हैं और क्या उनसे परमिशन लेनी चाहिए? तमाम जो शका शबाब हैं उन पर आपका क्या कहना है, आप हमको कमेंट बॉक्स में लिख के बता सकते हैं। नमस्ते।